दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हाल ही में आई Gutar Gu Season 2 के सारे एपिसोड्स को, जिसकी डिमांड आप लोगों ने की थी। इसी बात पर वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो एपिसोड वन की शुरुआत में हम अनुज को देखते हैं, जो अमित भैया और अपने बाकी सारे दोस्तों के सामने अपने पापा से अहमदाबाद जाने की परमिशन लेने की प्रैक्टिस कर रहा था, जिसमें उसे समझ नहीं आता कि वो अपने पापा को कैसे मनाएगा अहमदाबाद जाने के लिए। तभी हम रितु को देखते हैं जो वहीं बैठी थी और वो अनुज को कहती है कि इससे कुछ फायदा नहीं होगा, लेकिन अनुज कहता है कि मैं आखिरी बार प्रैक्टिस कर लूं, मैं पापा से परमिशन लेकर तुम्हारे साथ अहमदाबाद जरूर आऊंगा। इसके बाद अनुज रात को पूरी हिम्मत के साथ अपने पापा के पास आता है और एक्टिंग करने लगता है कि पापा अब मैं बड़ा हो गया हूँ और मेरे एक जानने वाले भैया हैं, उन्हें अहमदाबाद के कॉलेज से तुरंत बारह लाख का पैकेज लगा है जो भोपाल में मिलने वाला नहीं है। तब ये सुनकर उसके पापा कहते हैं कि ठीक है, तो तू इंजीनियरिंग अहमदाबाद से कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। ये सुनते ही अनुज तो बहुत खुश हो जाता है कि मैंने तो बहुत मुश्किल समझा था, पर मेरे पापा तो बड़ी आसानी से मान गए। तभी वहाँ अनुज की मम्मी आती है जो कहती है कि ये ठीक से कपड़े तो रख नहीं पाता, ये इतनी दूर कैसे रह पाएगा, और वो अनुज को यही भोपाल से कॉलेज करने को कहती है, जो सुनकर अनुज का सपना चूर चूर हो जाता है। फिर जब अनुज उदास बैठा होता है तब उसका भाई उसको आकर एक आइडिया बताता है कि इससे मम्मी भी कन्विंस हो जाएंगी आपके अहमदाबाद जाने के लिए, और वो कहता है कि कैसे भी करके हमें मम्मी को विश्वास दिलाना होगा कि अहमदाबाद बेस्ट शहर है। जिसके बाद ये दोनों एक मिशन पर लग जाते हैं और अपनी मम्मी के फोन में अहमदाबाद के बेस्ट कॉलेज की लिस्ट खोल देते हैं। साथ ही अहमदाबाद की पॉजिटिव साइड दिखाने के लिए मोबाइल में उसी के बारे में सर्च करते रहते हैं, जिससे अनुज की माँ के मोबाइल में हर समय अहमदाबाद की अच्छी अच्छी न्यूज आने लगती है। फिर अगले दिन अनुज अपनी एक आंटी को मना कर लाता है, जो अनुज की मम्मी के सामने अहमदाबाद की तारीफ करने लगती है कि वहाँ पढ़े हुए बच्चे काफी अमीर होते हैं। साथ ही अनुज भी अपने कपड़े धुलने की एक्टिंग करने लगता है ताकि उसकी मम्मी उसे रिस्पॉन्सिबल समझे। अब ऐसे करते हुए दो दिन बीत जाते हैं और फिर अनुज की मम्मी उसके पास आकर कहती है कि मैं सोच रही हूँ कि तू अहमदाबाद ही चले जा, वहाँ पढ़ाई अच्छी होती है। जो सुनकर अनुज तो खुश हो जाता है, पर वो एक्टिंग करने लगता है कि जैसा आप कहोगी वैसा ही होगा। और अनुज की मम्मी कह देती है कि कल ही जाकर फॉर्म भर दे। अब अगले दिन अनुज की मम्मी उसके लिए शॉपिंग करने एक कपड़े की दुकान पर आती है, जो कि उनका जानकार था, और उसे अनुज की माँ बातों बातों में बताती है कि मेरा बेटा जल्द ही अहमदाबाद जाने वाला है, इसलिए मैं उसके लिए कपड़े लेने आई हूँ। तब वो आदमी कहता है कि अपना अनुज इतनी दूर जा रहा है, वैसे मैं एक लेडी को जानता हूँ जिनकी बेटी भी अहमदाबाद पढ़ने जा रही है, आप उनसे बात कर लेना, दोनों बच्चे साथ में जाएंगे तो आपको भी टेंशन नहीं होगी। जिस पर वो आदमी अनुज की माँ को उन लेडी का नंबर देने वाला होता है। तभी वहाँ वो लेडी आ जाती है और हमें पता चलता है कि वो लेडी कोई और नहीं बल्कि रितु की माँ है, जिन्हें देखते ही अनुज की माँ तो गुस्से में वहाँ से चली जाती है। इसके बाद वो सीधा घर आकर अनुज को डांटने लगती है कि अच्छा इसलिए तुझे अहमदाबाद जाना था ना, अब तो यहीं भोपाल में रहकर पढ़ाई करेगा बस, और अगर ज्यादा बहस करी तो मैं तेरे पापा को रितु और तेरे बारे में सब बता दूंगी और वो तुझे अच्छे से मारेंगे। जो सुनकर अनुज फिर से उदास हो जाता है कि अब तो चाह कर भी मैं अहमदाबाद नहीं जा पाऊंगा। इसके बाद अगली सुबह अनुज मनुबन टेकरी पर जाकर रितु से मिलता है और उसे बताता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं जा पाऊंगा, जिस पर रितु उसे कहती है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप कभी वर्क नहीं करते, इसलिए हमें ब्रेकअप कर लेना चाहिए, वरना हम दोनों ही परेशान रहेंगे। जो सुनकर अनुज तो फिर उदास हो जाता है और रितु वहाँ से चली जाती है। इसके बाद हम अनुज और रितु के दोस्तों को देखते हैं जो आपस में लड़ रहे थे कि रितु ने अनुज को प्रपोज किया था या अनुज ने रितु को, और हमें समझ आता है कि ये लोग अनुज के ब्रेकअप पार्टी के लिए शॉपिंग करने आए हैं। वहीं हम अमित भैया और उमेर को देखते हैं जो कि अनुज के ब्रेकअप पर केक ले रहे थे ताकि ये पार्टी अच्छे से हो पाए। इसके बाद रात को दोनों की ब्रेकअप पार्टी रखी जाती है, जहां अमित भैया कहते हैं कि यार तुम दोनों तो बिना लड़े ही ब्रेकअप कर रहे हो, बड़ा रूखा सूखा लग रहा है, ऐसे में तो दोनों एक दूसरे को मिस करते रहोगे, इसलिए थोड़ा लड़ो ताकि एक दूसरे से नफरत हो जाए। तब ये दोनों सोचने लगते हैं और रितु कह दे कि मैं लड़ाई की शुरुआत करती हूँ, और वो अनुज की सिली बातों का मजाक बनाने लगती है, जिस बात से अनुज को जरा भी फर्क नहीं पड़ता। तब ये लोग अनुज को उकसाते हैं कि भाई तू भी तो कुछ बोल, लेकिन अनुज बोलने के लिए ही मना कर देता है, जिस पर रितु उस पर भड़क जाती है कि तुम लड़ो मुझसे, और यहाँ अनुज उसी पर बरस पड़ता है कि हर चीज तुम्हारे कहने पर नहीं होगी, नौकर नहीं हूँ मैं तुम्हारा कि जब तुम चाहो ब्रेकअप कर ले, जब तुम चाहो पैचअप कर ले। अब इन दोनों की लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि रितु गुस्से में वहाँ से चली जाती है और अनुज बस देखता रह जाता है। इसके बाद रितु अपने घर पर आकर अपने कपड़े रखती है और यहाँ अनुज उदास बैठा था। तभी अनुज की माँ उसके छोटे भाई को समझा रही होती है कि जब पढ़ाई में मन ना लगे तो जरूरी नहीं कि पढ़ाई छोड़ दो, उसमें इंटरेस्ट लेने की कोशिश करो, सब धीरे धीरे समझ आने लगेगा। ये सुनकर तो अनुज को अपना ख्याल आता है और वो तुरंत अमित भैया के पास जाकर सीधा एयरपोर्ट चलने को कहता है, जहाँ से रितु अहमदाबाद जाने वाली है। इसके बाद अनुज वहाँ पहुंचकर रितु से मिलता है और कहता है कि मानता हूँ हर लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप वर्क नहीं करते, लेकिन हम ट्राई तो कर सकते हैं ना, शायद हम अलग हों, ट्राई करने में क्या जाता है। और वो रितु को फिर से मना ही लेता है, जिसके बाद रितु अनुज के गले लगती है और फिर खुशी खुशी अहमदाबाद के लिए चली जाती है। यानी रितु ने अनुज को चांस दे दिया था। यहीं पर एपिसोड वन खत्म होता है। एपिसोड टू की शुरुआत में हम देखते हैं कि रितु को गए तीन हफ्ते बीत चुके हैं और अब इनकी वीडियो कॉल और चैट पर बातें होती रहती हैं, जिसमें दोनों को ही मजा आ रहा है। यहाँ तक कि दोनों की फिक्स टाइमिंग भी है रोजाना बात करने की। इसके बाद सीन कुछ हफ्ते आगे बढ़ता है, जहाँ ये दोनों क्लास में बैठकर भी सिर्फ चैटिंग ही करने में लगे होते हैं और ऐसे ही समय बीतता रहता है। फिर एक दिन जब अनुज कॉलेज आता है तो रितु से कॉल पर बात करने लगता है, जहाँ वो कहता है कि मैं डरता हूँ कहीं तुम मुझसे दूर ना चली जाओ, जिस पर रितु कहते है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। इसके बाद अनुज जब ग्राउंड में आता है तो वहाँ किसी प्ले की तैयारी चल रही थी और यहाँ की कोऑर्डिनेटर निधि अनुज को गलत फहमी के चलते उससे काम करवाने लगती है और अनुज कुछ बोल भी नहीं पाता। तभी वहाँ पर एक लड़का आता है जो निधि से कहता है कि मेन हीरो ने अहमदाबाद आने से ही मना कर दिया, जो सुनते अनुज के कान खड़े हो जाते हैं कि अहमदाबाद जाने का मौका मिलेगा और वो तुरंत निधि से आकर कहता है कि मैं ये रोल करने को तैयार हूँ, जिस पर निधि पहले तो हंसती है और पूछती है कि एक्टिंग आती है तुम्हें, तो अनुज कहता है कि मम्मी पापा के सामने बहुत एक्टिंग कर चुका हूँ, जिस पर निधि कहती है कि चल ठीक है, तुझे एक चांस देती हूँ, कल नौ बजे तक मुझे अपना ऑडिशन भेज देना, पसंद आएगा तो आगे देखते हैं, और वो उसे डायलॉग देकर चली जाती है। हालांकि यहाँ प्रॉब्लम ये थी कि प्ले इंग्लिश में था, पर रितु से मिलने के चक्कर में अनुज इसके लिए भी मान जाता है। इधर हम रितु को देखते हैं जो एग्जीबिशन में थी और वहाँ की फोटोज देखकर वो फोटोग्राफर के बारे में पता करती है कि मुझे उन्हें असिस्ट करना है। तब रोशनी अय्यर का नाम सामने आता है जो इस काम में ब्रिलियंट है पर थोड़ी खड़ूस भी है। इसके बाद रितु सीधा रोशनी से मिलने पहुंच जाती है और कहती है कि मैं आपकी असिस्टेंट बनना चाहती हूँ, जिस पर रोशनी उसे अंदर बुलाती है और उसका टेस्ट लेने लगती है कि तुम्हें क्या आता है फोटोग्राफी के बारे में, जरा बताना तो। तब रितु उसे अपनी फोन की फोटोज दिखाती है, लेकिन रोशनी का कहना था पहले कुछ प्रूफ करके दिखाओ फिर आना मेरे पास। इसके बाद रितु अनुज से बात करने लगती है, जहां ये दोनों अपने अपने दिन के बारे में बताते हैं और अनुज कहता है कि मैं एक प्ले में रोल करने वाला हूँ, बस ऑडिशन अच्छा चला जाए। हालांकि अनुज ये नहीं बताता कि इस प्ले के जरिए वह अहमदाबाद आ पाएगा। वहीं रितु कहते कि अब मैं रोशनी को प्रूफ करके दिखाऊंगी कि मुझे भी फोटोग्राफी आती है। इसके बाद रात को अनुज अमित भैया से एक्टिंग सीखने लगता है जो उसे कुछ और ही सिखा रहे थे। वहीं अगले दिन रितु जाकर कैमरा रेंट पर ले लेती है और अब दोनों अपने अपने काम में बिजी हो जाते हैं। अब काफी प्रैक्टिस करने के बाद अनुज अपना ऑडिशन रिकॉर्ड कर लेता है और वहीं रितु कैमरे से फोटोज क्लिक करके उसके नेगेटिव सही करने लगती है। फिर रात को अनुज रितु को अपने ऑडिशन की दो वीडियोस भेजता है कि इसमें से एक सेलेक्ट करके बताना नौ बजे भेजनी है। तो रितु तो अपनी फोटोज में बिजी होने के कारण कहती है कि मैं जल्द ही बता दूंगी, पर रितु अपने काम में ही बिजी हो जाती है और वीडियो देख नहीं पाती। फिर जैसे ही अनुज का यहाँ फोन आता है तो उससे कैमरा गिर जाता है और फोटो भी खराब हो जाती है, जिससे रितु का तो दिमाग ही खराब हो जाता है। वहीं रितु के फोन न उठाने पर अनुज अपनी एक ऑडिशन की वीडियो निधि को भेज देता है। यहाँ रितु से रोशनी टकराती है और उसके एफर्ट्स को देखकर रोशनी खुश थी कि इसने कम से कम मेहनत तो करी। इसके बाद अनुज रितु से कॉल पर बात करता है और यहाँ अनुज लड़ने लगता है कि एक वीडियो सेलेक्ट नहीं कर पाए तुम मेरे लिए। वहीं रितु भी उस पर चिल्लाने लगती है कि मैं अपने पैशन पर काम कर रही थी, तुम्हारी तरह टाइम पास नहीं, जो सुनकर अनुज फोन काट देता है। इसके बाद दोनों एक दूसरे से एक दिन तक बात नहीं करते। फिर रितु अनुज को सॉरी का मैसेज कर देती है और वहीं रोशनी रितु का तोड़ा कैमरा सही करवा कर रेंट वाले को वापस दे देती है। यहीं से इन दोनों की दोस्ती हो जाती है और रितु उसको असिस्ट करने लगती है। इधर अनुज सीधा निधि पर आता है कि मेरे ऑडिशन का क्या हुआ, जिस पर निधि कहते कि हम तुझे बताना भूल गए, असल में हमारा मेन एक्टर वापस आ गया है, इसलिए अब कुछ भी नहीं हो सकता। तभी वहाँ शिवांगी नाम की लड़की आती है जो अनुज के ऑडिशन की काफी तारीफ करती है और वो बताती है कि मैंने इस प्ले को अडेप्ट किया है, यानी मैं एक तरह की राइटर हूँ। फिर वो अनुज से मिलकर चली जाती है। वहीं रितु रूम पर आकर काफी खुश थी क्योंकि रोशनी से जो उसकी दोस्ती हो गई थी। फिर रितु सीधा अनुज को कॉल करती है और अनुज उसे ताने मारने लगता है कि मैं तुम्हें परेशान करना नहीं चाहता, इसलिए तुम्हें कॉल नहीं किया। पर रितु इसका मजाक में जवाब देती है और यहाँ इनके बीच सब सही हो जाता है। साथ ही अनुज बताता है कि मेरा ऑडिशन क्रैक नहीं हुआ और वो रिवील करता है कि ये सब मैं सिर्फ तुमसे अहमदाबाद में मिलने के लिए कर रहा था, जो सुनकर रितु शॉक्ड हो जाती है कि अनुज मेरे लिए इतने एफर्ट्स कर रहा है। फिर ये दोनों इधर उधर की बातें करने लगते हैं। यहीं पर एपिसोड टू खत्म होता है। एपिसोड थ्री की शुरुआत में निधि और शिवांगी प्ले की कॉस्ट्यूम सेलेक्ट कर रहे थे और ये बातें करते हैं कि अभी एक रोल तो रह ही गया जो करने वाला एक्टर नहीं मिल रहा। तब शिवांगी कहती है कि एक बार अनुज को ट्राई करो ना, वो अच्छी एक्टिंग कर रहा था। तभी ये लोग अनुज को बुलाते हैं जो इस समय भी प्ले का ही काम करने में बिजी था।
और वो तुरंत कहता है कि मैं कोई भी रोल करूंगा, बस मुझे अहमदाबाद जाना है। जिसके बाद ये लोग अनुज को वो रोल दे देते हैं और इससे अनुज तो खुशी के मारे चिल्ला पड़ता है। फिर जब रात को अनुज रितु को ये खुशखबरी बताता है तो वो बहुत खुश होती है, लेकिन साथ ही अनुज शिवांगी के बारे में भी बताता है कि ये शिवांगी के कारण ही हो पाया है, जो सुनकर रितु को अच्छा नहीं लगता और अनुज समझ जाता है कि उसे जलन हो रही है। अब अगले दिन अनुज कैंटीन में बैठा होता है, तभी वहाँ शिवांगी आती है और अनुज से बातें करने लगती है। अनुज भी कहता है कि मैं तुम्हारी वजह से अहमदाबाद में अपनी गर्लफ्रेंड से मिल पाऊंगा, जिससे शिवांगी हंसने लगती है और फिर वो अनुज से कॉलेज में घूमने को कहती है। अनुज कहता है कि मेरी क्लास है, लेकिन शिवांगी उसे बंक करवा देती है। फिर ये दोनों कॉलेज में घूमने निकलते हैं, तभी रितु का फोन आ जाता है, जिस पर अनुज रितु से कहता है कि मैं तो शिवांगी के साथ क्लास बंक करके आया हूँ, जो बात रितु को अच्छी नहीं लगती। इसके बाद जब शिवांगी अनुज के साथ एक फोटो क्लिक करती है तो वो मजाक में कहते हैं कि अगर ये फोटो मैंने अपने इंस्टा पर डाल दी और तुम्हें टैग कर दिया तो तुम्हारी गर्लफ्रेंड तो तुम्हें खा ही जाएगी ना। जिस पर अनुज कहता है कि रितु बहुत चिल है, उसे इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तब शिवांगी कहती है कि देखते हैं, और वो ये पिक अनुज को टैग करके डाल देती है। वहीं हम रितु को देखते हैं जो ये पिक देखकर भड़क चुकी थी। साथ ही रितु की दोस्त भी उसे जलाने लगती है कि तेरा पत्ता तो कटने वाला है। फिर रात को रितु शिवांगी की प्रोफाइल स्टॉक करने लगती है और गलती से उसकी एक पुरानी पोस्ट पर लाइक कर देती है, जिस बात का उसे काफी रिग्रेट होता है। फिर अगली सुबह रितु पर अनुज का कॉल आता है जो उसे कहता है कि क्या बात शिवांगी की पुरानी फोटोज लाइक की जा रही है, जिस पर रितु कहते है कि उसने इतनी जल्दी तुम्हें बता भी दिया, ज्यादा दोस्ती नहीं बढ़ रही तुम्हारी, और वो मैंने नहीं बल्कि मेरे दोस्तों से लाइक हो गई होगी। तब अनुज उसका मजाक बनाने लगता है, जिस पर रितु भड़क जाती है कि वो लड़की बस तुम्हें घुमा रही है और जल्दी तुम्हें उल्लू बना देगी, जो बात अनुज को अच्छी नहीं लगती। खैर अब कॉलेज में अनुज अपना रोल प्ले करता है और शिवांगी बस उसे देखे जा रही थी जैसे उसे अनुज पसंद आ गया हो। फिर रोल खत्म होते शिवांगी अनुज की तारीफ करते हुए उसके गले लग जाती है, जो अनुज को काफी अजीब लगता है। तभी निधि अनाउंस करती है कि आज मेरे घर पर इस प्ले के सारे लोगों के लिए पार्टी है, इसलिए सबको आना है। तब अनुज शिवांगी से पूछता है कि तुम भी चल रही हो ना, जिस पर शिवांगी कहती है कि नहीं, मुझे पार्टी वगैरह पसंद नहीं है और वैसे भी मुझे कल सुबह ही अपने मम्मी पापा से मिलने घर जाना है, इसलिए मैं अहमदाबाद भी नहीं आ पाऊंगी। तब अनुज कहता है कि तुम हमारे साथ अहमदाबाद चलती तो और भी मजा आता। खैर अब जैसे अनुज पार्टी के लिए जाने लगता है तब शिवांगी कहती है कि तुम मुझे घर तक ड्रॉप कर सकते हो क्या, जिस पर अनुज मान जाता है और ये दोनों बातें करते करते शिवांगी के पीजी तक आ जाते हैं। फिर जब शिवांगी अपने रूम में जाने लगती है तब वो अनुज से कहती है कि तुम काफी अच्छे एक्टर हो, इसलिए एक्टिंग को सीरियसली लेना चालू कर दो। तभी शिवांगी जैसे ही मुड़ती है उसके पैर में मोच आ जाती है। ये देख अनुज उसे उसके रूम में ले जाता है और मरहम पट्टी करने लगता है। साथ ही वो उसके लिए खाना भी गर्म कर देता है कि तुम ये सब कैसे कर पाओगी। ये देख शिवांगी को अनुज का स्वभाव काफी अच्छा लगता है कि ये कितना केयरिंग है। तभी यहाँ रितु का कॉल आता है और वो पूछती है कि क्या कर रहे हो, जिस पर अनुज झूठ कहता है कि सारे प्ले वाले पार्टी कर रहे हैं, मैं यहीं पर हूँ। असल में अनुज डर गया था कि शिवांगी का नाम लूंगा तो रितु फिर से भड़क जाएगी और वो तो इस बार उसके घर में भी है। फिर अनुज शिवांगी के लिए खाना लेकर आता है तो शिवांगी उसे अपने पास बैठा लेती है। वो अनुज से पूछती है कि तुम कॉल आते ही उदास क्यों हो गए, रितु थी क्या कॉल पे, जिस पर अनुज कहता है कि हाँ, पर मुझे समझ नहीं आया कि मैंने उससे झूठ क्यों बोला। तब शिवांगी कहते कि अनुज मैं जानती हूँ कि तुम मुझे पसंद करते हो, Even I like you. ये कहकर वो अनुज का हाथ पकड़ लेती है और उसे किस करने लगती है। यही सीन कट होता है और हम देखते हैं कि अनुज उदास होकर घर जा रहा है। फिर ये बात आकर वो अमित भैया को बताता है, जो सुनकर वो कहते हैं कि ये बात सीक्रेट ही रहे तो अच्छा होगा, वरना रितु के मन में एक बार शक आ गया तो हमेशा शक करेगी। फिर जब अनुज लेटा होता है तब उसके पास शिवांगी का मैसेज भी आता है कि जो हमारे बीच हुआ हम उस बारे में बात कर सकते हैं। हालांकि उसके कारण अनुज को पूरी रात नींद नहीं आती कि मैं रितु से क्या कहूँगा। अब अगले दिन सुबह रितु पर वीडियो कॉल आती है और यह अनुज मधुबन टेकरी पर उदास बैठा था। वो रितु से कहता है कि मैंने तुमसे एक झूठ बोला है, कल जब तुम्हारा कॉल आया था ना तो मैं शिवांगी के घर पर था क्योंकि उसके पैर में मोच आ गई थी और मुझे लगा कि तुम गुस्सा हो जाओगी, इसलिए मैं सच नहीं बोल पाया। फिर आगे वो बताता है कि जैसे ही मैं निकलने वाला था, यहाँ से सीन फ्लैशबैक में जाता है जहाँ शिवांगी अनुज को किस करने वाली होती है, लेकिन अनुज वहाँ से तुरंत हटकर घर निकल जाता है। यानी अनुज के मन में बस गिल्ट था कि अगर मैं किस कर लेता तो वो कितना बुरा होता, इसी कारण उसे रात भर नींद नहीं आई थी। ये कहकर अनुज रोने लगता है और रितु से कहती है कि मुझे तुम पर ट्रस्ट है। फिर अनुज कहता है कि मैं तुम्हारे अलावा किसी और के बारे में सोच भी नहीं सकता, जो सुनकर रितु खुश हो जाती है। यहीं पर एपिसोड थ्री खत्म होता है। एपिसोड फोर की शुरुआत में हम अनुज और उसके दोस्तों को शराब पीते हुए देखते हैं, जहां अनुज उनसे रितु के साथ फर्स्ट नाइट मनाने की बात कर रहा था। तभी रितु इमेजिनेशन से बाहर आती है और हमें पता चलता है कि ये सब वो बस सोच रही थी, जिसके बारे में उसे रोशनी बता रही थी कि लड़कों को एक ही चीज चाहिए होती है बस। वहीं हम अनुज को देखते हैं जिसे अमित भैया कह रहे होते हैं कि तू तो उससे जल्द ही मिलने वाला है, इसलिए तुझे वो सब तो करना ही पड़ेगा, वरना वो सोचेगी कि तुझ में कुछ प्रॉब्लम है। इधर रितु को रोशनी कहती है कि हर कपल को वो सब करना पड़ता है ताकि रिश्ता मजबूत हो सके, पर रितु नहीं मानती। वो कहती है कि मेरा अनुज ऐसा नहीं है। तब रोशनी कहती है कि मेरे पास कुछ तरीके हैं जिससे तुम्हें ये पता चल जाएगा कि अनुज को भी बाकी लड़कों की तरह ही तुम्हारे साथ रूम पर जाना है। इसके बाद हम देखते हैं कि अनुज प्ले के लिए अहमदाबाद आ जाता है और उसे रितु मिलती है, जिसे देखकर वो उसके गले लग जाता है। इसके बाद ये लोग होटल में चेक इन करते हैं और अनुज बस रितु को ही देखे जा रहा था। तब हमें फ्लैशबैक दिखाते हैं कि उसे अमित भैया ने ऐसा करने को कहा है ताकि रितु को लगे कि वो उसके साथ रूम में चलने को तैयार है। वहीं रितु को याद आता है कि रोशनी ने बताया था कि लड़का जब तुम्हें ऐसे देखता रहे तो इसका मतलब वो भी तुम्हें रूम पर ले जाना चाहता है, और ये देख रितु डर जाती है। इसके बाद अनुज रूम पर आते ही परफ्यूम लगाकर रितु से मिलने चल देता है, जो कि अमित भैया ने कहा था। फिर जैसे वो रितु के पास आता है तो रितु को याद आता है कि रोशनी ने ये भी बताया था कि लड़का बार बार अच्छा स्मेल महसूस कराने की कोशिश करेगा ताकि लड़की उसके करीब आ सके। ऐसे में रितु का शक यकीन में बदल जाता है कि अनुज भी बाकी लड़कों की तरह ही वही सब चाहता है। इसके बाद रितु अनुज के पूरे ग्रुप को लेकर अहमदाबाद घुमाती है और ये लोग खूब एंजॉय करते हैं। हालांकि अनुज बार बार रितु के करीब आ रहा था, जो कि अमित भैया ने करने को कहा था। इसके बाद सब लोग बाहर कुछ खा पी रहे होते हैं तो निधि यहाँ रितु से क्लब चलने के लिए कहती है। फिर वो खुद ही बताती है कि अरे मैं तो भूल गई, कल प्ले के बाद अनुज का प्लान है तुम्हारे साथ अकेले में टाइम स्पेंड करने का। जो सुनकर रितु समझ जाती है कि कल अनुज कुछ तो करने का प्लान कर रहा है। तभी उसे रोशनी की एक और बात याद आती है कि अनुज के रूम में चेक करना कुछ तो जरूर मिलेगा। जिसके बाद मौका मिलते ही रितु अनुज के रूम में जाती है और उसके सामान चेक करने लगती है। तब उसे एक बैग में कॉन्डोम मिलता है और वो श्योर हो जाती है कि अनुज इसलिए अहमदाबाद आया है। अब अगले दिन अनुज का प्ले होता है जो काफी अच्छा जाता है। वहीं हम रितु को देखते हैं जो रोशनी को मैसेज करके बताती है कि आपने सही कहा था, अनुज को भी वही सब चाहिए, लेकिन मैं तो काफी नर्वस हूँ। तो रोशनी कहती है कि उसे साफ साफ बताकर बात क्लियर कर ले। हालांकि इसके बावजूद रितु डिसाइड करती है कि वो अनुज के लिए ये सब करने को तैयार है क्योंकि अनुज को अच्छा लगना चाहिए बस। अब प्ले के बाद अनुज और रितु रूम में आते हैं जहाँ दोनों क्लोज आने लगते हैं, लेकिन तभी अनुज डर के मारे बोल पड़ता है कि रितु मैं ये सब नहीं कर पाऊंगा, फिर चाहे तुम ब्रेकअप ही क्यों ना कर लो। जो बात रितु को अजीब लगती है और वो कहते कि ये सब तो तुम ही करना चाहते थे ना, जिस पर अनुज मना कर देता है कि मुझे लगा कि तुम ये सब करना चाहती हो। और यहाँ दोनों की गलतफहमी दूर हो जाती है कि ये सब हम रोशनी और अमित भैया की बातों में आकर कर रहे थे। फिर अनुज कहता है कि हम जब तैयार होंगे तभी ये सब करेंगे, किसी के कहने पर नहीं आएंगे। और अनुज ये भी बता देता है कि मेरे बैग में वो कॉन्डोम अमित भैया ने ही रखा था। इसके बाद ये दोनों बाहर घूमने आ जाते हैं और काफी अच्छे से टाइम स्पेंड करते हैं। यहीं पर एपिसोड फोर खत्म होता है। एपिसोड फाइव की शुरुआत में अनुज अहमदाबाद से वापस भोपाल आ चुका था और वो रितु से ही बात कर रहा था कि जब तुम इस बार न्यू ईयर पर भोपाल आओगी तो हम खूब एंजॉय करेंगे। पर तभी रितु पर एक मेल आता है कि जो आपने इंटर्नशिप के लिए अप्लाई किया था वो आपको मिल गई है। फिर रितु कहते कि अब मैं भोपाल नहीं आ पाऊंगी क्योंकि मेरी इंटर्नशिप तो पंद्रह दिसंबर से पंद्रह जनवरी तक है, जो कि कल ही शुरू होने वाली है। जो सुनकर पहले तो अनुज उदास हो जाता है, लेकिन फिर वो कहता है कि कोई बात नहीं, करियर भी तो जरूरी है। अब अगले दिन से रितु इंटर्नशिप ज्वाइन कर लेती है, जहाँ पर वो सोचकर आई थी कि वो एड शूट वगैरह में अपना आउटपुट देगी, पर उसे तो सीधा डेस्क जॉब पर बैठा दिया जाता है। इधर अनुज के पास निधि आती है जो उसे कहती है कि तू एक्टिंग अच्छी करता है, तो ऑडिशन वगैरह ट्राई करना, जिस पर अनुज मना कर देता है कि पापा तो मुझे घर से निकाल देंगे। लेकिन निधि कहते कि जो प्ले तूने किया था ना, वहाँ एक डायरेक्टर भी बैठा था जिसे तेरी एक्टिंग काफी पसंद आई और उनका कहना है कि वो तेरा एक वेब सीरीज के लिए ऑडिशन लेना चाहते हैं, वो भी मेन रोल के लिए। जो सुनकर अनुज तो खुश हो जाता है, लेकिन उसको अपने घर वालों का डर था कि उन्हें कैसे बताऊंगा इस बारे में, इसलिए वो मना कर देता है। तब निधि उसे जबरदस्ती ऑडिशन सेंड करने के लिए कहती है और अनुज मान जाता है। इधर रितु को एक चाय वाले चाचा कहते हैं कि जब तक मैडम नहीं आती आपको यही काम करना पड़ेगा, इसलिए मैडम के आते ही आप काम मांगने चले जाना। पर आज तो मैडम आती ही नहीं और रितु बस वही डेस्क जॉब पर ईमेल के रिप्लाई करती रहती है। फिर जब रितु अपने रूम पर आती है तो वो अकेली थी क्योंकि न्यू ईयर पर सब अपने अपने घर चले गए थे, जो देखकर रितु को अच्छा नहीं लगता कि मैं यहाँ पर अकेली रह रही हूँ और उसे अनुज की याद आती है। अब अगले दिन जब रितु अपनी इंटर्नशिप पर आती है तो वो सीधा अपनी बॉस के पास आकर कहती है कि मुझे आप फोटोशूट पर ले चलिए, मेरे पास कुछ अच्छे आइडियाज भी हैं। और वो उसे आइडियाज बताती हैं, लेकिन वो बॉस कहते हैं कि आपने कल ईमेल का रिप्लाई का काम काफी अच्छे से किया है, इसलिए फोटोशूट का काम हम देख लेंगे, आप बस वही संभालिए। जो बात रितु को अच्छी नहीं लगती और वो बॉस किसी दूसरे इंटर्न को अपने साथ शूट पर लेके चली जाती है। अब आज का दिन भी रितु का ऐसे ही बीत जाता है और अगले दिन रितु फिर बॉस से नए फोटोशूट पर चलने को कहती है, लेकिन वो बॉस तो उसे ईमेल वाले काम पर ही लगाए रखती है और ऐसे करके कुछ दिन बीत जाते हैं। वहीं हम अनुज को देखते हैं जो अपना ऑडिशन रिकॉर्ड करके अमित भैया को दिखाता है, जो उसकी काफी तारीफ करते हैं। तभी यहाँ उमेर अनुज का मजाक बनाने लगता है, जो देख सोनल हंस जाती है। तब आदि आता है और सोनल को हंसाने के लिए ऊटपटांग हरकतें करने लगता है, जिससे हमें समझ आता है कि आदि को सोनल पसंद है। इधर आज रितु के ऑफिस में उसकी बॉस अपना नया फोटोशूट की मैगजीन दिखाती है, जिसमें रितु का ही आइडिया यूज किया था, पर उसका सारा क्रेडिट नए इंटर्न को दे दिया जाता है, जो बात रितु को अच्छी नहीं लगती। फिर वो सीधा अपनी बॉस से आकर इस बारे में बात करती है तो वो कहती है कि मैंने इस पर ध्यान दिया ही नहीं कि ये किसका आइडिया है। अब जब रितु उदास होकर बैठी थी तब वहाँ चाय वाले चाचा आते हैं, जो कहते हैं कि बेटा उदास मत हो, यहाँ प्रेशर तो रहता ही है काम का। फिर वो कहते हैं कि मैं यहाँ पर हर साल तुम्हारे जैसे बच्चों को आता देखता हूँ जो इस उम्र में भी इतना प्रेशर झेलते हैं, पर मुझे तो लगता है कि ऑफिस का काम करने के लिए तो पूरी उम्र पड़ी है, इस समय तो तुम्हें अपने कीमती दिनों को जीना चाहिए। जो बात रितु को हिट कर जाती है। इसके बाद अनुज जब टीवी देख रहा होता है तभी उसे निधि का फोन आता है, जो उसे बताती है कि तेरा ऑडिशन में सिलेक्शन हो गया है, जो सुनकर अनुज खुश हो जाता है। लेकिन जब अनुज की मम्मी इसका कारण पूछती है तो वो झूठ कह देता है कि मैं एक रेस में सेलेक्ट हो गया हूँ बस। असल में अनुज को डर लग गया था कि मम्मी उस पर गुस्सा करेंगी। इसके बाद अनुज रितु को कॉल करके अपने सिलेक्शन के बारे में बताता है, जिससे रितु खुश हो जाती है। फिर रितु सीधा एक एजेंट को कॉल करके भोपाल की टिकट करने के लिए कहती है, क्योंकि अब उसने ये इंटर्नशिप छोड़ने का प्लान कर लिया था, जिसके बाद वो रिजाइन भी कर देती है। अब अगले दिन जब रितु अपना सामान पैक करके बैठी थी तभी एजेंट का कॉल आता है कि कंफर्म टिकट नहीं मिल पाई, जो सुनकर रितु रोने लगती है कि अब मैं भोपाल नहीं जा पाऊंगी। तभी अनुज का कॉल आता है और वो उसे सब बताती है, जो सुनकर अनुज उसे संभालता है और नया साल अपने तरीके से मनाने के लिए कहता है। जिसके बाद ये दोनों वीडियो कॉल के जरिए ही न्यू ईयर सेलिब्रेट करते हैं। यहीं पर एपिसोड फाइव खत्म होता है। एपिसोड सिक्स की शुरुआत में अनुज अपने पापा से आज अपनी एक्टिंग के बारे में बात करने आता है, पर पापा को बेल्ट ठीक करते देख उन्हें कुछ कह नहीं पाता। तभी अनुज का सपना टूटता है और वो अपने दोस्तों से यह डिस्कस कर रहा था कि पापा से कैसे कहूँ एक्टर बनने के बारे में। तब ये लोग उसे नए नए तरीके बताते हैं जो अनुज को पसंद नहीं आते। उसी समय वहाँ रितु भी आ जाती है जो अनुज को सरप्राइज देती है और फिर ये सब अनुज की एक्टिंग के बारे में बात करने लगते हैं। फिर रितु अनुज से कहती है कि जब तुम मुंबई में अपने शो की शूटिंग करोगे ना तो मैं भी मुंबई में ही मिलूंगी, क्योंकि मुझे एक डॉक्यूमेंट्री के लिए इंटर्नशिप मिली है जिससे मैं काफी कुछ सीख पाऊंगी और इसी कारण हम दोनों साथ में भी रहेंगे, जिससे अनुज खुश हो जाता है। पर तुरंत अनुज को याद आता है कि अभी तक तो मैंने एक्टिंग के बारे में घर वालों को बताया ही नहीं। ये सोचकर वो उदास हो जाता है। तब रितु उसे मोटिवेट करती है घर वालों से बात करने के लिए। फिर रात को अनुज अपने पापा से बात करने आता है तो देखता है कि ये तो पहले से गुस्से में बैठे हैं, इसलिए वो चुपचाप चला जाता है। इसके बाद वो सुबह सुबह अपने पापा से बात करने आता है और फिर वो जैसे तैसे करके उन्हें अपनी एक्टिंग के बारे में बता ही देता है, पर वो देखता है कि पापा ने तो उसकी बात सुनी ही नहीं। ये देखकर अनुज का पूरा प्लान खराब हो जाता है। इसके बाद अनुज रितु के साथ अपने ऑडिशन पर जाता है, जहां उसे शो कैसे आगे बढ़ेगा सब बताया जाएगा। तभी रितु पर रोशनी का कॉल आता है कि एक फोटोग्राफर को तेरा काम पसंद आया है जो सिंगापुर में है, तो तू वहाँ क्यों नहीं जा रही, अच्छा मौका है कुछ सीखने का। लेकिन रितु कहते कि मैं मुंबई में ज्यादा खुश रहूंगी और रोशनी समझ जाती है कि ये अनुज के चक्कर में मुंबई जा रही है बस। तभी अनुज बाहर आता है और कहता है कि मैंने रोल के लिए मना कर दिया क्योंकि मैं कभी अपने पापा से एक्टिंग के बारे में बात नहीं कर पाऊंगा और वैसे भी शूटिंग के टाइम पर मेरे एग्जाम है और ये लोग दो सीजन एक साथ शूट करेंगे जिसमें मेरे कॉलेज की अटेंडेंस मारी जाएगी। ये सुनकर रितु भड़क जाती है कि इतना अच्छा चांस मिला है लेकिन तुम इसके लिए सीरियस ही नहीं हो, अगर बाद में तुम्हारे मम्मी पापा हम दोनों के रिश्ते के लिए नहीं माने तो क्या तुम मुझे भी छोड़ दोगे। ये कहकर वो गुस्से में चली जाती है और अनुज कुछ कह नहीं पाता। अब जब रितु घर आती है तो उसकी मम्मी उससे पूछती है कि गुस्से में क्यों हो, जिस पर रितु सब बताती है और उसकी माँ उसे कहती है कि हर चीज तुम्हारे हिसाब से नहीं चलेगी, अनुज को जो ठीक लगे उसे वही करने दो, ज्यादा प्रेशर मत डालो। इधर अनुज अपने हाथ में इस शो का कॉन्ट्रैक्ट लिए बैठा था कि मैं करूँ क्या, और वो ये बात अपने भाई को बताता है, पर उसके भाई के पास भी इसका कोई जवाब नहीं था क्योंकि घर वाले तो मानेंगे नहीं। फिर अगले दिन अनुज का एग्जाम होता है और हमें पता चलता है कि आज से ही अनुज की शूटिंग भी स्टार्ट हो रही है जो कि फिलहाल के लिए भोपाल में होनी है और फिर एक हफ्ते बाद सब लोग मुंबई में शूट करेंगे। हालांकि अनुज अब एग्जाम देने आता है और कॉलेज पहुंचकर अपने पापा से पूछता है कि पापा आप बड़े होकर बनना क्या चाहते थे, जिस पर उसके पापा कहते कि हमारे सामने तो कोई ऑप्शन ही नहीं था इसलिए हमने नौकरी कर ली। जो सुनकर अनुज चुपचाप चले जाता है। हालांकि अनुज के सवाल से वो सोच में जरूर पड़ जाते हैं कि अनुज ऐसा क्यों पूछ रहा था। फिर जब अनुज के पापा घर आते हैं तो वहाँ अनुज की मम्मी शो का कॉन्ट्रैक्ट लिए बैठी थी जो अनुज के भाई ने उन्हें दिखा दिया था। पर अनुज की माँ कहते कि अच्छा हुआ अनुज ने शो के लिए मना कर दिया वरना मेरा लड़का बर्बाद हो जाता। लेकिन जैसे अनुज के पापा देखते हैं तो वो समझ जाते हैं कि अच्छा अनुज इसलिए आज मेरे से ये सवाल कर रहा था। जिसके बाद वो तुरंत अनुज के कॉलेज पहुंच जाते हैं और उसे एग्जाम देने से पहले ही अपने साथ लेकर शूटिंग वाली जगह पर चल देते हैं, जिस पर अनुज कहता है कि मैंने तो मना कर दिया है, मुझे रोल थोड़ी मिलेगा। तब उसके पापा कहते हैं कि एक बार बात करने में क्या ही जाता है। इधर हम शूटिंग का सीन देखते हैं जहां मेन रोल करने वाला लड़का ठीक से डायलॉग भी नहीं बोल पा रहा था। तभी वहाँ अनुज के पापा अनुज को लेकर आते हैं और वो डायरेक्टर से कहते हैं कि मैडम मेरा लड़का एकदम इडियट है जो अच्छे खासे चांस को गवा रहा था, आप बस इसे एक मौका दे दीजिए। जिस पर डायरेक्टर पहले तो मना करती है लेकिन फिर अनुज के टैलेंट को देखकर हाँ कर देती है, जिसके कारण अब अनुज को रोल मिल जाता है। हालांकि यहाँ डायरेक्टर से अनुज के पापा कहते हैं कि कभी अंकल वगैरह का रोल होना तो मुझे जरूर बताना, यानी अनुज के पापा भी एक्टिंग के शौकीन हैं। इसके बाद शाम को अनुज रितु के साथ मनुबन टेकरी पर बैठा होता है और आज के किस्से के बारे में बताता है कि मेरे पापा कितने कूल हैं, मुझे पहले उनसे बात कर लेनी चाहिए थी। जिस पर रितु भी खुश हो जाती है। फिर रितु कहते कि वैसे भी अब तो हम दोनों ही मुंबई में साथ रहेंगे क्योंकि मैं सिंगापुर अगर जाती भी तो सेम पहले वाली इंटर्नशिप की तरह ही मेरा हाल हो जाता, इसलिए मुंबई में मुझे सीखने को भी मिलेगा और तुम्हारा साथ भी। जिससे अनुज खुश हो जाता है और कहता है कि फिर तो हम एक फ्लैट लेकर साथ में रहेंगे और मजा आएगा, और रितु भी मान जाती है।
इसके बाद रात को अनुज जब घर पर खाना खा रहा होता है तो वो कहता है कि मैं आप सबको मुंबई में काफी ज्यादा मिस करूंगा, जिस पर उसके पापा कहते हैं कि मम्मी तो तेरे साथ ही जाएंगी ना। ये सुनकर अनुज के तोते उड़ जाते हैं क्योंकि वो तो रितु के साथ रहने का ख्वाब देख रहा था, जिस पर मम्मी ने पानी फेर दिया और वो तो वैसे भी रितु को पसंद नहीं करती। यही सोचकर अनुज का मूड खराब हो जाता है। यहीं पर सीजन टू खत्म होता है। दोस्तों आपको ये वेब सीरीज कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और इसके अलावा आप कौन सी मूवी या वेब सीरीज का explanation चाहते हैं वो भी कमेंट कीजिएगा। बाकी अगर आपको हाल ही में आई एक कमाल की मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।